तो जितना कन्वीनियंट है credit card उतना ही ज़्यादा महंगा भी है अगर आप अपना 45 डेज़ के पीरियड को। हेलो नमस्ते पेचेक प्रोज, मैं हूं Manish Ahuja और ये है Paycheck To Profit, इंडिया का पहला यूट्यूब चैनल जहाँ पे मैं आपके साथ बात करता हूं महीने में तीन बार, फोर्थ, फोर्टीन और ट्वेंटी फोर्थ तारीख को। आज के वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा कि Corona के समय आप अपने credit card के साथ अपने एक्सपेंसेस कैसे मैनेज कर सकते हैं। Credit cards बहुत ही अमेजिंग टूल हैं। मुझे पर्सनली credit cards बहुत पसंद है क्योंकि एक तो सबसे पहली बात वो मेरे लाइफ को बहुत कन्वीनियंट बना देते हैं। मैं बहुत सारे एक्सपेंसेस अपने credit card के थ्रू मैनेज कर पाता हूँ, मेरे बिजनेस एक्सपेंसेस, ऑनलाइन एक्सपेंसेस। लेकिन ये वीडियो शुरू करने के पहले मुझे दो डिस्क्लेमर्स देने हैं। पहला, अगर आप कोई ऐसे इंसान हैं जिन्होंने पहले किसी भी तरीके का credit card debt देखा है या अभी भी आप किसी तरीके का credit card debt से जूझ रहे हैं तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। दूसरा, अगर आप एक इम्पल्सिव बायर हैं, अगर आप ऐसे इंसान हैं जो इमोशनली बाय करते हैं, अगर आप अपने एक्सपेंसेस मैनेज नहीं कर पाते हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप फ़िलहाल इस वीडियो को स्किप करें। लेकिन अगर आप अपने एक्सपेंसेस के साथ और बिल्स को लेकर बहुत डिलिजेंटली या बहुत अच्छे से अपने बिल्स मैनेज कर लेते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को देखना कंटिन्यू कीजिए। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि क्योंकि आप credit cards के साथ अगर कंफर्टेबल नहीं हैं तो स्टार्ट करने के समय प्लीज़ अपने सारे एक्सपेंसेस बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कीजिए। Credit card क्या है ना, बनाए ही ऐसे तरीके से हैं कि आप वो किसी को भी इम्पल्सिव बना देते हैं। तो अगर किसी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है या अगर आप किसी एक्सपेंस को एक हफ्ते या एक महीने तक पोस्टपोन कर सकते हैं तो फ़िलहाल उसे प्लीज़ मत खरीदिए। ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप credit card रेगुलर बेसिस पे यूज़ नहीं करते हैं तो बहुत टेम्पटिंग हो जाता है और बहुत ईजी हो जाता है ख़रीदना credit cards के साथ। तो आज के ज़माने में, आज की तारीख में खास करके Corona को लेकर लोग पहले ही पैनिक बाइंग कर रहे हैं, लोग पहले ही बहुत ज़्यादा होर्डिंग कर रहे हैं, तो आप एटलीस्ट रिस्पॉन्सिबली परचेज़ कीजिए। और इसी पॉइंट को आगे बढ़ाते हुए सेकंड पॉइंट ये है कि अगर आप परचेज़ कर भी रहे हो तो सात, आठ या दस दिन से ज़्यादा की परचेज़ फ़िलहाल ना करें। क्यों? क्योंकि सेम चीज़ कन्वीनियंट है तो एक महीने का, दो महीने का, तीन महीने का स्टॉक स्टॉकअप मत कीजिए। प्लीज़ बाय रिस्पॉन्सिबली और सात या आठ दिन का ही स्टॉक खरीदिए ताकि दस दिन के बाद जब आपका स्टॉक ख़त्म हो जाए तो आप वापस रिफिल कर सकते हो।
तीसरी पॉइंट जो आइडियली हर credit card video की पहली पॉइंट होनी चाहिए कि प्लीज़ अपना credit card बिल जल्द से जल्द और टाइम पे और पूरी तरह से पे करें। Credit card बिल्स के इंटरेस्ट रेट सबसे ज़्यादा होते हैं इंडस्ट्री में, तो जितना कन्वीनियंट है credit card उतना ही ज़्यादा महंगा भी है अगर आप अपना 45 डेज़ के पीरियड को क्रॉस करते हैं तो। इस समय में ये video बनाने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत मुझे इसलिए लगी क्योंकि जब मुझे मेरे दोस्त और कुछ व्यूअर्स पिंग कर रहे थे तो मुझे वो बता रहे थे कि काफ़ी लोगों की सैलरी पिछले एक डेढ़ महीने से नहीं आई है, कितने लोगों की सैलरी पिछले दो महीने से क्रेडिट नहीं हुई है और आने वाले कितने समय तक क्रेडिट नहीं होगी उसकी भी कोई गारंटी नहीं है। तो ऐसे समय में अपने एक्सपेंसेस तो मैनेज करने ही हैं और investments को लिक्विडेट करना is not necessarily the best option. तो इसलिए प्लीज़ अपने credit card को रिस्पॉन्सिबली यूज़ कीजिए। जैसे ही आपकी सैलरी क्रेडिट होगी इमीडिएटली अपने credit card बिल्स को क्लियर कीजिए और इस छोटे से टाइम पीरियड में credit cards को एज अ टूल यूज़ कीजिए। Credit cards जनरली आपको 30 टू 45 डेज देते हैं इंटरेस्ट फ्री पीरियड। इस समय का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाइए और अपने सारे एक्सपेंसेस अच्छे से मैनेज कीजिए। मैं personally multiple credit cards use करता हूँ और मेरा credit cards को मैनेज करने का तरीका ऐसा है कि कुछ कार्ड्स मैं सिर्फ पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए यूज़ करता हूँ, कुछ कार्ड्स मैं बिजनेस एक्सपेंसेस के लिए यूज़ करता हूँ। ये सारे credit cards आपके क्रेडिट स्कोर को बढ़ाते हैं, आपके ओवरऑल पैसों को मैनेज करने को ईजी कर देते हैं। इसके बहुत फ़ायदे हैं, लेकिन इसके उतने ही नुकसान भी हैं अगर आप credit card debt में घुस जाएं तो। प्लीज़ credit cards को रिस्पॉन्सिबली यूज़ कीजिए, अपने एक्सपेंसेस को मैनेज कीजिए। अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो इसे Please like और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो thank you आपको इस पूरे video को देखने के लिए और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी आने वाले अगले video में। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, अपने चाहने वालों का ध्यान दीजिए और खुश रहिए। कचिंग।